अभी गर्मी अपने चरम पर पहुँची भी नहीं है और मानसून को लेकर चर्चाएँ देश भर में शुरू हो गई हैं। शुरू इसलिए हो जाती हैं क्योंकि मानसून भारत की पूरी अर्थव्यवस्था को प्रभावित करता है। नमस्कार, स्वागत है आपका Kisan Tak चैनल पर। इस वीडियो में मैं हूँ देवेंद्र त्रिपाठी और बात करूँगा कि इस बार मानसून जब आएगा उस समय एल नीनो की स्थिति क्या रहेगी। ये लेटेस्ट अपडेट अब तक आ चुके हैं, उसके अनुसार क्या संभावनाएँ मानसून के दौरान एल नीनो की बन रही हैं। आपको बता दूँ, मोटे तौर पर दो तीन चीजें हैं। मानसून का एक अपना पैटर्न होता है जो अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से, यानी हिंद महासागर जिसे कहते हैं, इंडियन ओशन, इंडियन ओशन में अपने आप जो हवाएँ चलती हैं उनका अपना एक पैटर्न होता है। उसके अलावा दो तीन फैक्टर और होते हैं जो भारत के मानसून को बड़े पैमाने पर प्रभावित करते हैं, कमजोर करते हैं या ताकतवर बनाते हैं मानसून को। वो है El Nino, Indian Ocean dipole यानी आईआईओडी और इसके साथ साथ एमजेओ यानी modern Julian oscillation. Modern Julian oscillation एक एटमॉस्फेरिक वेव है, वायुमंडल में विचरण करती है, जो हमारा ग्लोब है उसके ऊपर भूमध्य रेखा के आसपास से होते हुए वो चक्कर लगाती रहती है। उसका एक चक्कर किसी भी रीजन में 30 से 60 दिन के भीतर में दोबारा आता है। यानी अगर वो हिंद महासागर में अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से होकर गुजर रही है आज, तो हो सकता है कि 30 दिन बाद फिर आ जाए या 30 से 60 दिन के बाद आए। तो इसका भी इम्पैक्ट जब ये होता है यहाँ पर एटमॉस्फेरिक वेव हिंद महासागर में, तो भारत का मानसून अच्छा हो जाता है। इंडियन ओशन डायपोल जब पॉजिटिव होता है भारत के मानसून को सपोर्ट मिलता है। जब एल नीनो होता है तो भारत का मानसून कमजोर हो जाता है, लेकिन एल नीनो कमजोर हो जाए और La Nina हो जाए तो भारत का मानसून काफी अच्छा होता है। एल नीनो होता क्या है इसके बारे में आपको ब्रीफली बता दूं। ये है प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन, जो कि अमेरिका और एशिया के बीच में है, ऑस्ट्रेलिया भी यहाँ पर है। और यहाँ पर एक पर्टिकुलर रीजन है 3.4 नीनो रीजन उसे डिक्लेयर किया गया है। और इस पर्टिकुलर रीजन में जब समुद्र की सतह का तापमान यानी सी सरफेस टेम्परेचर औसत से ऊपर जाता है तब एल नीनो होता है, और जब नीचे जाता है तब न्यूट्रल, अगर वो सामान्य रहे तो रहेगा तो एंसो न्यूट्रल होगा, अगर नीचे जाएगा तो La Nina होगा। तो यहाँ पर जब टेम्परेचर बढ़ता है तो आखिर भारत का मानसून कैसे प्रभावित हो जाता है? भारत के मानसून का पर इसका असर इस तरह पड़ता है दोस्तों, क्योंकि यहाँ से जो ट्रेड विंड्स चलती हैं भूमध्य रेखा के आसपास 10 डिग्री नीचे 10 डिग्री ऊपर के आसपास के हिस्सों से यहाँ से ट्रेड विंड्स चलती हैं। ट्रेड विंड्स चलती हैं क्योंकि धरती इस तरह से घूम रही है तो ट्रेड विंड्स इधर ही जाती हैं, और ये आमतौर पर भारत में बंगाल की खाड़ी के ऊपर पहुंचने के बाद भारत के मानसून को और आगे बढ़ाने में, पुश करने में मदद करती है। यानी जितनी नमी ज़्यादा होगी उतने ज़्यादा बादल बनेंगे, उतने ज़्यादा बारिश की संभावना रहेगी। लेकिन जब यहाँ पर समुद्र की सतह का तापमान गर्म हो जाता है तो ये हवा उधर न जाकर के इधर जाने लगती है। यहाँ पर अमेरिकन रीजन में काफ़ी तूफान आने लगते हैं और लोगों की मुश्किलें यहाँ पर बढ़ जाती हैं, भारत की तरफ मानसून कमज़ोर हो जाता है। एल नीनो आमतौर पर जब आता है तो कई बार दो साल दो सीजन में रहता है, कई बार एक ही सीजन बाद खत्म हो जाता है, और आमतौर पर तीन साल के बाद इसके आने का इतिहास रहा है। इतिहास भी आपको दिखाता हूं, आप देख सकते हैं ये जो लाल रंग देख रहे हैं ये एल नीनो का अस्तित्व में रहना है। नीला रंग La Nina है और ये लाइन न्यूट्रल की है। तो इस तरह की परिस्थितियाँ रही हैं। ये 1950 से लेकर के अभी तक की स्थिति आपको मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पर लास्ट में अभी जो सिचुएशन बनी हुई है ये है जनवरी, फरवरी और मार्च का जो डेटा इसमें अवेलेबल है उसके अनुसार यहाँ पर एल नीनो बना हुआ है। और एक पीक पर जो पहुंचा था, ये पीक पर पहुंचा था, आपको बता दूं दिसंबर, जनवरी, फरवरी में 3.6 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर पहुंच गया था औसत से, इस पर्टिकुलर रीजन में ही, इसी रीजन में। और 3.6 ये बहुत ज़्यादा है और ऐसे में मानसून को बहुत बुरी तरह से ये इम्पैक्ट करता है, भारत को काफ़ी हद तक प्रभावित करता है। अब आपको बताता हूँ, पहले मैं दिखा दूँ कि अब संभावनाएं क्या लग रही हैं। अभी जो सिचुएशन है वो न्यूट्रल के करीब पहुंच चुकी है, यानी एंसो न्यूट्रल की तरफ ज़्यादातर मॉडल इंडिकेट कर रहे हैं। एक दो मॉडल अभी भी पॉजिटिव की तरफ दिखा रहे हैं, यानी एल नीनो की तरफ ही है, लेकिन ज़्यादातर मॉडल इसको न्यूट्रल की रेंज में, ये जो रेंज है ये न्यूट्रल की रेंज है। 0.8 डिग्री अगर सामान्य से नीचे है, शून्य से मतलब मान लीजिए कि 29 डिग्री सेल्सियस यहाँ का औसत तापमान है समुद्र की सतह का, और उससे 0.8 डिग्री तक नीचे चला जाए या 0.8 डिग्री तक ऊपर चला जाए तो उसे इसी रेंज में रखा जाता है और ये है एंसो न्यूट्रल। लेकिन अगर ये ये 1.2 डिग्री या 1 डिग्री से ज़्यादा नीचे जाने लगेगा तब La Nina हो जाएगा, और इसी तरह से अगर ये एक डिग्री से ऊपर पहुंचने लगेगा तो एल नीनो हो जाएगा। तो अब मई की जो प्रोजेक्शन है, मई के लिए जो संभावना है वो एंसो न्यूट्रल की है, El Nino southern oscillation neutral की है। उसके बाद जून की स्थिति देखते हैं। जून में ये न्यूट्रल की तरफ ज़्यादातर मॉडल, सारे मॉडल न्यूट्रल की तरफ ही दिखा रहे हैं और कुछ मॉडल इसके La Nina की तरफ भी बढ़ते हुए संकेत कर रहे हैं। उसके बाद जुलाई में, जुलाई में काफ़ी अच्छी संभावना लग रही है। जुलाई में संभावना ये है कि ये La Nina में तब्दील हो जाएगा और उसके बाद अगस्त में इसके और ज़्यादा शून्य औसत से नीचे पहुंचने की संभावना है, अगस्त में भी और सितंबर में भी। तो ज़्यादातर मॉडल के हिसाब से अगर हम देखें तो जुलाई, अगस्त और सितंबर, इन तीन महीनों में भारत में La Nina, प्रशांत महासागर में La Nina की परिस्थितियां पैदा हो सकती हैं, जिसके चलते भारत की तरफ आने वाली जेट ट्रेड विंड्स जो हैं भूमध्य रेखा के पास से प्रशांत महासागर की तरफ से बंगाल की खाड़ी में, वो बढ़ जाएंगी और उसके बढ़ते ही भारत में बादल, मानसून के बादल बहुत घने बनने, बड़े पैमाने पर बनने शुरू हो जाएंगे और वो भारत की तरफ बढ़ेंगे बंगाल की खाड़ी से और अरब सागर की तरफ से। तो इन बादलों से भारत के ऊपर कई जगहों पर व्यापक वर्षा हो सकती है। इसके अलावा मैं आपको एमजेओ का भी एक प्रोजेक्शन दिखाऊंगा। ये है phase two, phase three Indian Ocean, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी। जब ये फेज टू, और इसका भी चक्कर जो है, जैसा कि मैंने शुरुआत में ही कहा कि पूरी धरती का जो चक्कर लगाता है ये 30 से 60 दिनों के भीतर लगाता है। अब अगर 30 दिन के भीतर ये मान लीजिए कि मानसून में इसके दो, तीन, चार बार आने की संभावना रहती है, तो ये एटलीस्ट दो बार तो आएगा ही आएगा, तीन बार भी आ सकता है, चार बार भी आ सकता है। और अगर ये दो बार तीन बार आता है तो इसके गुजरने में वक्त लगता है। ये वेव अरब सागर में अफ्रीका को पार करने के बाद जब एंटर करती है तो भारत में कन्वेक्शन, कन्वेक्टिव क्लाउड्स जो बनते हैं, जिनसे बड़े पैमाने पर बारिश होती है, लंबे एरियाज़ में और लंबी दूरी तक, वो बादल बनने में इसका काफ़ी रोल रहता है, काफ़ी पॉजिटिव रोल रहता है। तो जब ये अरब सागर में एंटर करेगा और उसके बाद ये बंगाल की खाड़ी के पूर्वी क्षेत्रों से, अंडमान सागर के आगे से जब ये प्रशांत महासागर की तरफ बढ़ेगा, तो उस दौर, उस पूरी अवधि का जो समय है, इस, इस ये पूरा एंटर और एग्जिट दोनों में इसे लग जाते हैं लगभग एक सप्ताह से दस दिन। तो एक सप्ताह से दस दिन अगर दो तीन बार ये भारत के मानसून के दौरान रहा तो निश्चित तौर पर भारत का मानसून 2024 का और अच्छा हो जाएगा। यानी एल नीनो La Nina में कन्वर्ट होने की संभावना दिख रही है जुलाई या अगस्त महीने में, और उससे पहले उसके अलावा एमजेओ का सपोर्ट मिल जाएगा। इंडियन ओशन डायपोल शुरुआती समय में पॉजिटिव दिख रहा है, खासतौर पर जून के महीने में। तो जून के महीने में इंडियन ओशन डायपोल इसको मदद करेगा और इंडियन ओशन डायपोल से आमतौर पर दक्षिण भारत में और पश्चिमी का घाट पर, जो कि मुंबई से लेकर या महाराष्ट्र के तटों से लेकर कर्नाटक, गोवा, केरल और यहाँ तक कि तमिलनाडु के कुछ आंतरिक इलाके, इन भागों पर इसका ज़्यादा असर रहता है और कुछ आंतरिक इलाके कर्नाटक के भी। तो इन्हीं जगहों पर मानसून पहुंचता भी है सबसे पहले एक जून, उसके बाद आगे बढ़ते हुए पाँच पाँच दिनों के अंतराल पर इसके डिक्लेयर डिक्लेयर किया जाता है कि यहाँ पर मानसून पहुंच गया है। तो मानसून जब पहुंच रहा होगा उस समय भले ही La Nina ना हो, यानी एल नीनो की स्थिति भले ही यहाँ पर बनी रहे, एल नीनो तो नहीं रहेगा, La Nina रहेगा, सॉरी न्यूट्रल रहेगा, एंसो न्यूट्रल रहेगा। तो एंसो न्यूट्रल रहना यानी भारत के मानसून को ना तो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा ना बहुत ज़्यादा कमज़ोर करेगा। लेकिन उस दौरान अगर इंडियन ओशन डायपोल पॉजिटिव रहेगा तो जहां से मानसून की शुरुआत हो रही है भारत में, वहां पर मानसून अच्छा परफॉर्म कर सकता है। यानी कि पश्चिमी घाट और साउथ पेनिनसुलर रीजन पर मानसून का अराइवल समय पर हो सकता है आगमन, और मानसून की शुरुआती जो बारिश है वो अच्छी हो सकती है इन रीजन्स में। और उसके बाद जब एल नीनो La Nina की तरफ मूव करेगा तो जाहिर सी बात है कि कन्वेक्टिव क्लाउड्स बनने और बड़े पैमाने पर शुरू हो जाएंगे और भारत में अच्छी बरसात होगी। लेकिन अच्छी बरसात के साथ आप जानते हैं कि भारत के कई क्षेत्र ऐसे हैं, मध्य प्रदेश में कई जगह, महाराष्ट्र और कर्नाटक, गोवा, केरल, ये जो पश्चिमी घाट है इस घाट पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो इन जगहों पर इस बार काफ़ी ज़्यादा बारिश होने की आशंका रहेगी। तो लैंडस्लाइड, मडस्लाइड और बाढ़, फ्लैश फ्लड, इस तरह की चीज़ें देखने को मिल सकती है। तो एक चुनौती भी साथ में रहेगी। इसके साथ दो चीज़ें और आपको दिखाना चाहूँगा। एक तो टेम्परेचर अभी का, और क्योंकि अभी हम मानसून का इंतज़ार कर रहे हैं, मानसून के इंतज़ार के बीच में कुछ प्री मानसून की गतिविधियां देश में तमाम जगहों पर देखने को मिल रही हैं। संभावना भी है आने वाले समय में मध्य भारत में, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और साउथ पेनिनसुलर रीजन में कुछ जगहों पर, उत्तर भारत के पहाड़ों पर कई जगहों पर बारिश ऑन एंड ऑफ होती रहेगी आंधी तूफान के साथ। लेकिन टेम्परेचर बढ़ रहा है और इसी में इस समय चुनाव चल रहे हैं। चुनाव के साथ साथ खेती की का जो काम है, कटाई और मड़ाई का काम है, वो अपने चरम पर है इस समय ज़्यादातर राज्यों में। तो ऐसे में बढ़ता हुआ ये जो तापमान है, बढ़ती हुई लू की लू का प्रकोप है, ये कहीं ना कहीं बड़े पैमाने पर देश के ज़्यादातर क्षेत्रों में चुनौती बन गया है या बना हुआ है। तो अभी जो सिचुएशन है दोस्तों, ये आ, मैं आज की संभावना दिखा रहा हूँ, आज यानी शुक्रवार उन्नीस अप्रैल की, जब 41 डिग्री सेल्सियस तापमान दिख रहा है धनबाद में, नागपुर में दिख रहा है इकतालीस और ग्वालियर में अड़तीस, जबकि इलाहाबाद यानी प्रयागराज में चालीस और दिल्ली में सैंतीस डिग्री सेल्सियस का प्रोजेक्शन है। इधर इकतालीस डिग्री मदुरई में, अड़तीस बेंगलुरु में। तो इस तरह की स्थिति ये, और ये एक डिग्री कम से कम कम है अगर रियल ऑब्जर्वेशन रहेगा तो आप जहाँ पर इकतालीस दिख रहा है, जैसे बात करें नागपुर की तो यहाँ बयालीस डिग्री होगा। भुवनेश्वर से लेकर उड़ीसा के तमाम इलाकों में, कोल कालाहांडी या मयूरभंज, साउथ उड़ीसा में खासतौर पर कई जगहों पर भीषण गर्मी, भीषण लू का प्रकोप इस समय शुरू हो चुका है, क्योंकि उमस भी यहाँ पर है तो थोड़ा बढ़ते हुए तापमान के बीच में उमस जब ऐड हो जाती है तो हीट वेव का जो प्रकोप है, हीट वेव का इम्पैक्ट है, वो बहुत बढ़ जाता है। लेकिन डराने वाली या डरने वाली बात यह है दोस्तों, किसान भाइयों, कि आने वाले समय में जब हम बात कर रहे हैं अगले दस दिनों के बाद की, यानी अट्ठाईस अप्रैल की, तो अट्ठाईस अप्रैल को दिल्ली में देखिए उनतालीस डिग्री सेल्सियस तापमान दिखा रहा है, यानी सैंतीस आज के लिए दिखा रहा है प्रोजेक्शन और उनतालीस आने वाले दस दिनों के बाद। और धनबाद इकतालीस पर ही बना हुआ है, नागपुर बयालीस डिग्री, चालीस हैदराबाद। तो ये जो पूरा सेंट्रल पेनिनसुलर रीजन है, यानी साउथ पेनिनसुला है जो है दक्षिण भारत का रीजन, उसके आंतरिक इलाके, पूरा तेलंगाना, आंध्र प्रदेश का रायलसीमा, कर्नाटक के आंतरिक इलाके, महाराष्ट्र में विदर्भ, मराठवाड़ा, दक्षिणी मध्य महाराष्ट्र, गुजरात और इधर मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, बिहार के पश्चिमी क्षेत्र, उत्तर प्रदेश का पूरा रीजन, दिल्ली और हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, इन तमाम इलाकों में भीषण हीटवेव या भीषण गर्मी का प्रकोप आने वाले समय में रहेगा। प्री मानसून की कुछ बौछारें उत्तर भारत के पहाड़ों पर तो बारिश और बर्फबारी की संभावना बनी हुई है। मैदानी इलाकों में कुछ जगहों पर आंधी बारिश की संभावना बीच-बीच में होती रहेगी। मध्य क्षेत्रों में कई जगहों पर बारिश हो सकती है आंधी तूफान के साथ। मध्य प्रदेश में ये ऐसा नहीं कि कंसिस्टेंटली होगी, ये जो हीट वेव या गर्मी का इंपैक्ट है ये कंसिस्टेंट रहेगा। बीच-बीच में कुछ इलाके ऐसे होंगे एमपी में, साउथ पेनिनसुला, साउथ एमपी में खासतौर पर, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा और विदर्भ महाराष्ट्र में, छत्तीसगढ़ में कुछ एक जगह, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के कुछ आंतरिक इलाके और केरल, जहां पर थोड़ी बहुत राहत बीच-बीच में मिलती रहेगी। गुजरात, राजस्थान, इन भागों में, एमपी के उत्तरी क्षेत्रों में, उत्तर प्रदेश में और छत्तीसगढ़, ओडिशा में इन भागों में राहत नहीं मिलेगी। झारखंड में भीषण गर्मी का प्रकोप लगातार जारी रहेगा। तो अभी मानसून की अच्छी खबर, मानसून समय पर आ सकता है, मानसून अच्छा हो सकता है। इन खबरों के बीच में अभी हमें लंबे समय तक, कम से कम डेढ़ से दो महीने तक भीषण हीट वेव का सामना करना है। तो आपका, आपको अपना भी ध्यान रखना होगा, मवेशियों का भी ध्यान रखना होगा। खेतों में और खुले में काम करते समय, चाहे खेतिहर मजदूर भाई हैं या किसान भाई हैं, जब भी आप बाहर खुले में काम कर रहे हो तो बदन को पूरा ढक कर रखें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं और ऐसे फल, खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूज, खरबूजा, इस तरह की जो चीज़ें हैं उनका सेवन अधिक से अधिक करें ताकि गर्मी से या हीट स्ट्रोक से आप अपने आप को महफूज रख सकते हैं, रख सकें और सुरक्षित आप रह सकें। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप लगातार बने रहिएगा, फिर मुलाकात होगी मौसम की एक और जानकारी के साथ। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।